मेरा नाम अभिसेक तीवारी है एवं मेरे पिता जी का नाम स्री हरी संकर तीवारी है इस साल यूपेसी दोरा आयोजित इंडियन स्टैटिकल सर्विसेज में मैंने 13th rank हासिल की है मैंने अपनी स्टार्टिंग की स्कूलिंग भगवद नमरे इंटर कालेज मिस्रिक सीतापुर से की है स्टार्टिंग से ही मेरा मैथमेटिक्स में सब्जक्ट में ज्यादा रूची था इसी को देखते हुए मिस्टर रोही तवस्थी सर ने मुझे स्टैटिस्टिक सब्जक्ट के बारे में बताया और मुझे BSC स्टैट्स करने का सुझाओ दिया उनके कहने के अनुसार मैंने BSC स्टैटिस्टिक में लखनो इन्वस्टी में एड्मिसन लिया यहां मैं जब अपनी पढ़ाई कर रहा था तभी मुझे इंडियन स्टैट्सकल सर्विसेज के बारे में पता चला यहां UPSC दरा परिच्छा कंड़क्ट कराई जाती है एवां ग्रेड ए की जौब होती है तब मैंने सोचा कि इसके थ्रू मैं अपने गवर्मेंट आफ इंडिया की मदद कर सकता हूँ एवां अपना नालेज अपनी देश के डिवलमेंट के लिए यूज कर सकता हूँ मैं आप लोगों से एक अपनी कहानी सेर करना चाहता हूँ लास्ट यार जब मैं इंडियन स्टेटकल सर्विसेज की प्रिप्रेशन कर रहा था तब बहुत सारी मुश्किले आई जैसे कि जब मैं एक्जाम देने वाला था आईसेस का एक्जाम आप लोग जानते हैं कि 27 जून के महिने में होता है तो आप लोग इस पे थोड़ा डेट पे गवर फर्माईएगा कि 15 जून 2018 को मुझे टाइफाइड हो गया जिससे कि मुझे डाक्टर्स ने एक वीक के लिए एड्मिट होने के लिए कहा और मेरे घरवाले भी मैं लखनव में रहके अपनी प्रिप्रेशन करता था तो जब घरवालों को पता चला तो वो भी लखनव पहुच गये एवं एक हपते के लिए मैं वहाँ एड्मिट रहा तभी मैं अपने नोट्स वगेरा साथ में मंगाए हास्पिटल में रिवाइज करने के लिए क्योंकि लास्ट का रिविजन बहुत इंपॉर्टेंट रखता है लेकिन डाक्टर्स ने मुझे बिल्कुल किताब पलटने तक के लिए मना कर दिया आखिरकार जब छे दिन बाद मैं हास्पिटल से डिस्चार्ज हुआ तो घर वाले मुझे यहां अपने गाउं मिस्रिक ले आए जहां मैं दो-चार दिन के लिए रुका और मेरे पैरेंट्स ने विल्कुल एक्जाम देने से मना कर दिया घर वालों का और फेमली का भी प्रिसर था कि एक्जाम मैं इस साल ना दूँ तब ही मैंने नीरे जवस्ति सर से बात की और उनको ये बताया कि मेरे घर वाले एक्जाम ना देने के लिए प्रेजित कर रहे हैं तो ये सुनकर उन्हों उनको बड़ा अचमभा लगा और वो थोड़ा सुरुवात में गुसा हुए और मुझे समझाया कि एक्जाम ना देना एक बहुत बड़ी भूल हो सकती है और उन्होंने मुझे अपना confidence level बनाये रखने के लिए कहा और उन्होंने अपने से related कई सारी मुझे stories भी बताई कि अगर आप एक्जाम के पहले बीमार पढ़ जाते हैं तो यह ज्याधा आपको effect नहीं करेगा बस आप अपना confidence level high रखिए परदामता मैंने अपने guardians को मनाया और मैंने उनसे एक्जाम में बैठने के लिए अनुमित ले ली एक्जाम में बैठने के लिए लखनौ चला गया और अपना एक्जाम दिया एक्जाम के डियूरेशन भी मैं टैबलेट्स खा के अपने पेपर लिखता था और आप लोग जानते होंगे कि ट्राइफाइड होने के बाद सर में काफी दर्द रहता है जिससे कि एक्जाम लिखने में बहु सारी प्राब्लम्स आती हैं लेकिन आपको इन प्राब्लम्स से बिलकुल नहीं घवराना है और अपना कांट्विडेंस लेवल बिलकुल हाई रखना है बाकी दूसरी समस्या कि इंडियन इस्ट्रेट्सकल सर्विसेज की तैयारी करते वक्ट इस्टुडेंस के मन में यही रहता है कि मैं अपना इंटर इंटर्विव से बाहर होना पड़ेगा क्योंकि वहां लोग प्रिफरेंस इंग्लिस मीडियम वालों को देते हैं लेकिन मेरे साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ और मैंने अपना पूरा इंटर्विव हिंदी में दिया तो इससे आप लोगों से अनुरोध है कि आप लोगों को इ इस आएसस के एक्जाम के बारे में बताना चाहूंगा कि इंडियन स्टेट्सकल सर्विसेस का एक्जाम का नोटिफिकेशन मार्च मंत के हर्ष्ट वीक में आ जाता है इसमें आपको कितनी सीट्स आई हैं इसके बारे में पता चल जाता है और एक बात इस समय में आपको लो कि अरे दस सीट आई हैं तो उसे ही डड़ जाते हैं कि अब मेरा इस बार नहीं होना है आप अपना बेस्ट दीजिए क्या पता आप ही उन दस स्टूडेंस में एक हो आप नोटिफिकेशन फिर आप अपना फार्म फिल कर लीजिए और इसके बाद अब मैं आता हूं कि इंडि अब मैं आप लोगों से इंडिया जैनल इस्टडीज के बारे में डिसकसन करना चाहता हूं जैनल इस्टडीज के लिए आपको दैनिक रूप से एडिटोरियल्स और कोई एक नियूज प्यापर फालू करना चाहिए मैंने दा हिंदू को रेगुलर रूप से फालू किया थ दा हिंदू के एडिटोरियल्स काफी टफ लिखे जाते हैं तो उन्हें आसानी से समझना थोड़ा मुश्किल होता है इसके लिए आप लोग यूटूब पे बहुत साइज चैनल्स हैं जिनको फालू कर सकते हैं मैंने इस्टडी लवर वीर को कांटीनियो दो साल से फालू क कर रहा हूं और आप इस जनल्स्टडी के लिए एक मैगजीन भी फालू कर सकते हैं मैं इसके लिए विजन फालू कर रहा था इस साल अभी हम लोगों के मार्क्स आ चुके हैं जिसमें की जनल्स्टडी में मैंने 22 नंबर प्राप्त किये हैं और पॉलिटी के लिए भी इसमी कांत की बुक फालू कर सकते हैं मैंने जनल्स्टडी के लिए केवल करेंट अफेर्स और पॉलिटी पे फोकस किया था जनल्स्टडी के लिए लोगों में एक भय होता है कि हम इसमें पास कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे क्योंकि हम लोगों का में सब्जक्त का फोक आप लोग current affairs और quality पे ज़्यादा focus करें क्योंकि quality हम लोग एक बार पढ़ने से उसे समझ सकते हैं और उसे याद रख सकते हैं बाकी आप लोग history, geography and Indian economy पर भी focus कर सकते हैं लेकिन मेरा सुझाओ यही रहेगा कि आप लोग quality और current affairs पर अच्छे से focus करें अगर आप current affairs पर focus करके चलते हैं तो आपको दो चार questions, history, economy and geography मिल सकते हैं बाकी आप लोग अगर करना चाहते हैं तो NCRT 9 से 12 तक cover कर सकते हैं जिससे आपको बाकी जनलिस्ट इडिज के papers में काफी help मिलेगी और जब आप लोग editorial सुन रहे हों तो सुनने के पश्चात उसके notes जरूर बनाएं उसका ज्यादा तर उसे लिखने की कोशिस ना करें उसे अपने words में अपने notes बनाएं notes बनाते वक्त याद रखें कि जब आप last time पे exam hall में exam देने के लिए जाएंगे तो आपको उनको एक या दो बार अवज से revise करना चाहिए इसके लिए आप जितना कम हो चके उतना notes बनाएं क्योंकि editorials काफी सारे हर week repeat होते रहते हैं तो आपको उनका केवल एक सार लिखना है ना कि सारा editorial और जो आप एडिटोरियल के notes बनाएंगे इससे आपको English में essay में भी काफी help मिलेगी मैं तो कहता हूं कि जो essay आते हैं वो current situation पर ही आते हैं और आप लोग एडिटोरियल से ही आप एक अच्छा essay लिख पाएंगे और essay 30 marks से आता है तो उसमें जितने अच्छे marks आप score कर पाएंगे उतना आपके selection के लिए अच्छा होगा अब इंग्लिस के लिए आप 12 standard की कोई एक book follow कर सकते हैं मैंने excellent की book follow की थी लेकिन एक बात याद रखिए कि आप बार बार आपको books बदलनी नहीं हैं कि आपने किसी से पूछा तो उन्होंने बताया कि excellent follow कर लो ठीक है मैंने excellent follow कर ली उसके बाद आपने दूसरे से पूछा उसने बताया कि अरे भाई आप SST का book follow कर लीजिए तो आप SST पे code गए आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है अपने आप में confidence रखिए और कोई एक book follow करिए उसे ही बार बार आप पढ़ते रहिए जिससे आप निश्चे ही अच्छा score कर पाएंगे अब हम आते हैं अपने main four subject पे STATS के STATS first paper STATS first paper में आपके topics पुछा आते हैं probability, random variable and mathematical expectation, correlation, regression, etc. and numerical analysis और computer मैंने computer का सिनहा and सिनहा book से पढ़ा था जिससे मुझे help मिली बट मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि 80 questions में मैंने केवल 43 questions attempt किये थे और अभी जस्ट कुछ समय एक घंटे पहले हम लोगों का mark seat आया है जिसमें मैंने 104 marks obtained किये हैं out of 200 में यानि मैंने केवल computer में दो questions attempt किये थे और साय तो उसमें भी एक गलत हो गया था तो आप लोगों को किसी बात की डरने जरूरत नहीं है कि हम लोगों को में भर रहता है कि अब तो computer पुछा जा रहा है तो computer में हम अच्छा कईसे करेंगे तो आप कर सकते हैं सिनहा एंड सिनहा वुक अच्छे से फालो करिए और उसमें आपको काफी help मिलेगी करने के लिए और numerical analysis के लिए आप लोग में fundamental of statistics गुपता और कपूर फालो कर सकते हैं यह मैं तो कहूंगा मेरे हिसाब से यह बेस्ट बुक है आप लोगों के लिए बाकी standards बुक हैं जिनने आप देख सकते हैं जैसे कि वीके रोधगी गोन गुपता दास गुपता वियार भट एक्सेक्टरा अब हम लोग आते हैं सेक लिनियर मॉडल के लिए आप लोग रिग्रेशन की एक बुक मॉन्ट गॉम्री की आती है वो फालो कर सकते हैं उसके सारे टापिक्स आपको नहीं कवर करने हैं जो आपके स्लेवस में हैं वो केवल वहां से कवर करिएगा सेकेंड नमबर पे लिनियर मॉडल आप लोग गोन लिनियर मॉडल का वो आपको पुरा चैप्टर कवर कर लेना है जिससे आप लोगों को एक अच्छा आइडिया मिल जाएगा लिनियर मॉडल के बारे में लिनियर मॉडल में कुछ कुष्चंस अनुवा से भी रिलेटर पूशा जाते हैं जो आपको स्थी गुपता वीके लिए उसके फार्मूले और डेरिवेसंस देख लीजेगा क्योंकि वहां से आपको डारेक्ट कुष्चंस मिल जाते हैं और उसमें जो अनुवा टेबल्स हैं वह आपको बिल्कुल टिप आप टंग होनी चाहिए क्योंकि कई बार डारेक्ट कुष्चंस वहां से मिलते हैं जिससे आपको पहुत ज्यादा हेल्फ मिलेगी कुष्चंस को करने के लिए मैंने सेकेंड पेपर में अबाउट वन थर्टी सिक्स मार्क्स गें किये हैं आउट अफ टू हेंडर्ड ओफीसियल के लिए आप मॉस्पी की वेबसाइट से नोट्स बना सकते हैं या उसका जिर पेपर में मैंने 104 स्कोर किया है हाँ वो एवरेज है लेकिन आप सेकेंड पेपर में 140 के आसपास तक कोशिज करिये स्कोर करने के लिए अब हम लोग आते हैं थार्ड पेपर पे थार्ड पेपर मुझे काफी टब पेपर लगा क्योंकि इसका जो स्लेबस है काफी लेंदी है प feature है काफी बड़ा है इसमें आपका आता है सर्वे सैंपलिंग, सीक्नोमेट्रिक्स, इंडेक्षज नंबर, दिमांड अनल्सिस और टाइम सीरीज इसमें मैंने मुझे बड़ा इसलिए लगा क्योंकि मैंने इसमें सारे टॉपिक्स कवरकिये थे सर्वे सैंपलिंग, और कुशे सम्प्र पूरा सेंपांस के लिए मेरी साथ कोचिंग के नोच पनवाय बनूबित और कुछ एक बने कर Spread किया और इकनोमेट्रिक्स के भी सलब तरके नोट से उन्हीं से मैंने पढ़ा और इंडेक्स नंबर डिमांड अनाल्सिस और टाइम से यह मैंने अपलाइड स्टाटिक वाली बुक एसी गुपता और विके कपूर से कंप्लीट किया फोर्थ पेपर में हमने मैंने इक डेमोग डेमोग्राफी मैंने एसी गुपता विके कपूर अपलाइड स्टाटिक वाली पूरी कंप्लीट कि थी और बाकी जो कुश्चन्स नहीं हो पा रहे थे वो हमारे बियच्चु में एक सर है के अनेस यादो सर उनका डेमोग्राफी का बुक है उससे मैंने एक कवर किया था औ कि मैंने एसी गुपता विके कपूर को ही फालो किया एवाम कनफाउंडिंग के लिए कनफाउंडिंग जो की काफी टफ लगता है अक्सर इस्टुडेंट्स को टफ लगता है जो आईसेस का प्रप्रिशन करते हैं इसके लिए मैंने दास एंट गिरी की डिजाइन आफ एक् एक्जामपल्स हैं फार एक्जामपल्स सेंपलिंग डिजाइन अफ एक्सपेरिमेंट डेमोग्राफी डिमांड एंडिमांड एंड सप्लाई एंड इंडेक्स नमबर और टाइम सीरीच यह आपको बहुत अच्छे से आप लोगों को इनकी प्रेक्टिस करने चाहिए क्यों एक्जाम हाल में पूछ ली आते हैं या आप प्रेक्टिस किये रहेंगे तो आपको काफी वहां पर आसानी होगी कुष्चन को हैंडल करने में और मानलों अगर आपको तीन या चार कुष्चन भी पढ़ेवे मिल जाते हैं तो आपका कान्फिडेंस बहुत बढ़ जाएग और अगर आपको कुष्चन वह पढ़े मिल गए तो आप एक घंटे में अपना वह कर पाएंगे कुष्चन अच्छे से बाकी इस बार तो मुझे ठाल पर तो काफी टप लगा क्योंकि कई सारे कुष्चन उसमें आए हुए थे जो मैंने उसके पहले नहीं प्रिप्रेर किय अगर मैंने उसे कवर किया होता तो अच्छे से कर पाता बट विलहाल मेरे थार्ड पेपर में 81 मार्क्स आए हुए हैं अभी मैं यह अपना मार्क सीट शेयर कर दूँगा जो आप लोग देख सकते हैं अब हम लोग आते हैं कि एकजाम की प्रिप्रेशन करते टाइम बहुत सारी डिफिकल्टीज का भी सामना करना पड़ा जिसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि निगेटिव्टी फैलने वाले लोग लोग आप से बोलेंगे कि ये एकजाम इतना टफ होता है सारा इंग्लिस में होता है और मैं जैसा कि एक गाउं से निकला हुआ लड़का जो वहाँ पर जाके CBSC बोल्ड, IESC बोल्ड, डिफरेंट बोल्ड से इंग्लिस मीडियम वाले लड़कों के साथ मुझे कमप्टिशन करना था तो कई बार डर भी लगता था क्योंकि मेरा स्टार्टिंग से ही मार्क्स काफी अच्छा रहा जैसे कि मैंने 10th में 83% मुझे मार्क्स मिले थे, 12th में मुझे 81% मार्क्स मिले थे, मुझे Inspired Scholarship में मिलती थी तो यहाँ पर लोग अक्सर बोला करते थे कि आप टीचिंग में जा सकते हैं, कि यह लड़का आगे जिलके टीचर बनेगा लेकिन मेरा इंट्रेस्ट तो कुछ और ही था, कही एक अच्छी एक रेट की जौब पाने का, जैसे इंडियन इस्टेर्सकल सर्विसेस पहले मैं इंडियन एड्मिनिरिस्टियर्टिव सर्विसेस के बारे में मैंने पढ़ा था, जानता था लोगों में सुना करता था कि IES उर एक सबसे बड़ा जो बात है कि ये IES के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं ये भी एक कारण था, तब मुझे इसके बारे मन नहीं पता था लेकिन हाँ जब मुझे इसके बारे मं पता चला और पता चला ये कि हम लोग उन्हीं के एक्विवेलेंट होते हैं, सब कुछ वैसा ही होता है, काफी अच्छी जवाब है, तो मैंने बिल्कुल अपना इंट्रेस्ट इधर जुका दिया और मैंने फिर वो छोड़ दिया कि मुझे आईएस का पर प्रिसंद करना है, कि अगर आ इंडियन इस्टेटिकल सर्विसेज की एक्जाम देना चाहते हैं, तो इसमें बहुत से टॉपिक्स होते हैं, जो आप लोगों को भी असी में कवर नहीं करा जाते हैं, जैसे कि अग्नोमेट्रिक्स आपको भी असी में साय बहुत कम जगा पढ़ाया जाता है, तो ये आप स स्टार्ड कर जीजिए, उस पे खास कर सोमेज सर्ण ने प्रोविवेल्टी और इंफ्रेंस काफी अच्छे से पढ़ा रखा हैं, मैं उन लोगों के लिए बता रहा हूं, जो लोग लग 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 इंवस्टी या बिया इसे इंस्ट्यूट में पढ़ रहे है तो वो लोग इंफ्रेंस और रिग्रेसर अनवालसियस और प्रोविवेल्टी ये सारे टॉपिक्स वहां से बहुत अच्छे से वहां पे कवर कराए गए हैं, एंपी टीयल पे आप लोगों को इस्टार्ट से हर सब्जग यानि उससे हर टॉपिक्स रेटेड़ वीडियो ज मिल जाएंगे, जो कि आप लोग 2nd year में मैं तो कहूंगा कि आप लोग 1st year से ही वह आप लोग देखना स्टार्ट कर दीजिए, और जब क्योंकि आप लोग जब 1st year में 1st time सब्जेक्ट पढ़ेंगे, तो आप लोग को शुरुआत में कुछ बोरिंग लग सकता है, लेकिन जब आप लोग कुछ से अच्छिस पढ़ने लगेंगे, तो मेरा विश्वास है, आपका इंट्रेस्ट उधर जरूर बढ़ेगा, और क्योंकि ये मैतमेटिक से जुड़ा हुआ सब्जेक्ट है, तो आप लोग का मैत में इंट्रेस्ट है, तो मैं 100% बोल सकता हूं कि आपक कहीं ऑफिस में काम कर रहे हैं, और आपने अभी तक केवल थोड़ा बहुत ही प्रिप्रेशन किया है, तो आप लोग फश्ट थी मन्त में अपना पूरा स्रेबस कवर करने का कोशिस करिएगा, और जब लास्ट का तीन मन्त बचता है, उसके लिए आप लोग केवल प्रैक् कर ऐसे के क्या होगा? जतना जदा प्रैक्टिस करेंगे, उतने जदा आप एकजाम हाल में कमफर्ट महसूस करेंगे, और उतने जदा आपका कांफिदेंस लेवल हाई रहेगा, अब जो लोग स्टार्टिंग से स्टार्टिंग करते आ रहे हैं, वो लोग, मैं ऐसा मांनता ह कि उन लोगों का syllabus cover हो चुका होगा, अगर नहीं cover हुआ है तो एक या देड़ मंत में अपना syllabus cover कर लीजिये और उसके बात आप लोग अपना practice start कर दीजिये, या अगर आप लोग चाहते हैं तो अभी से एक या दो hours उसके लिए निकाल सकते हैं कि अपना answer practice के लिए, जैसे कि आप लोग general studies के लिए questions का जितना हो सके maximum practice कीजिएगा जैसे कि जितना आप practice कर लेंगे उतना आपके लिए comfort रहेगा exam हाल में अब सबसे important point हम आप लोगों के साथ share करना चाहरे हैं कि negative point लोग आप लोगों को बहुत disturbed करेंगे लेकिन आपको वहाँ पर अपना confidence बिल्कुल नहीं खोना है और आप लोगों को बिल्कुल अपने confidence को high पर रखके अपना अच्छे से अपना preparation जारी करते रहना है और हमारी तरफ से आप लोगों को बहुत बहुत सुप काम ना है कि आप लोग अच्छे results के साथ exam hall से वापस आएं और इसी के साथ मैं Delhi knowledge track को धन्यवाद करना चाहता हूं कि मेरी strategies आप लोगों तक पहुचाने में इन्होंने मेरा बहुत बहुत सहयोग किया है इसी के साथ मैं अपने माता पिता अपने टीचर्स एश्पसली निरेज अवर्थी सर को थैंस करना चाहता हूं जिनकी वजह से मैंने इंडियानी श्रेट का सर्विसेज का exam crack किया थैंक्यू